हैलो बच्चों, कैसे हो? बढ़िया? आप बढ़िया तो मैं भी बढ़िया। तो देखो बच्चों, आज हमें क्या पढ़ाई करनी है। आज है हमारे पास क्लास अलेवेंथ का यूनिट नंबर आठ का वीडियो नंबर तीन। तो बेटे ये आठवीं यूनिट का तीसरा वीडियो है और इससे पहले दो वीडियो आपको प्लेलिस्ट में भी मिल जाएंगे, नीचे डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएंगे और कुछ समय बाद आई बटन में भी लिंक आ जाएगा, जहां आप यूनिट नंबर आठ को पूरा पढ़ सकते हो, समझ सकते हो और अपने सुंदर से नोट्स बना सकते हो, जो एग्जाम में आपकी बहुत ज्यादा हेल्प करेंगे। इसी के साथ साथ आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में पीडीएफ नोट्स का लिंक भी मिल जाएगा और आप पीडीएफ नोट्स के लिए टेलीग्राम पर भी सर्च कर सकते हो kmd Saharanpur। तो देखते हैं आज का हमारा टारगेट क्या है। आज बेटे हमें डिस्कस करना है oxikaran sankhya, या फिर आप इसे ऐसे भी लिख सकते हो ऑक्सीकरण संख्या। तो आज हमें oxikaran sankhya या ऑक्सीकरण संख्या के बारे में डिस्कस करना है। इसे इंग्लिश में कहते हैं हम oxidation number. और फिर उसके बाद हम पढ़ेंगे oxikaran sankhya gyat karne ke niyam। ठीक है, कुछ बुक्स में लिखा होता है oxikaran sankhya और कुछ बुक्स में लिखा होता है ऑक्सीकरण संख्या, दोनों ही सही हैं, ये प्रोनाउंसिएशन का फर्क है और कुछ नहीं है। ठीक है, तो हम सबसे पहले पढ़ेंगे oxikaran sankhya का क्या मतलब है और फिर पढ़ेंगे oxikaran sankhya gyat karne ke niyam। देखो यहां मैं एक बात बताता हूं आपको, oxikaran sankhya को, oxikaran sankhya को oxidation number को ऑक्सीडेशन स्टेट भी कहते हैं। आप oxidation number कहो या ऑक्सीडेशन स्टेट कहो, दोनों बातों का एक ही मतलब है। तो आप एक काम करो, सबसे पहले आप हेडिंग लिख लो oxikaran sankhya। ठीक है, अपनी नोटबुक पे हेडिंग लिख लो oxikaran sankhya या oxidation number, oxikaran sankhya या oxidation number. तो सबसे पहले oxikaran sankhya या oxidation number के बारे में पढ़ेंगे। मैं भी हेडिंग लिखता हूं, यहां लिखता हूं हेडिंग oxikaran sankhya, oxikaran sankhya। देखो oxikaran sankhya को आप oxidation number भी कह सकते हो और ऑक्सीकरण संख्या भी कह सकते हो। चलो इसके बारे में बात करेंगे। मान लो आपके पास कोई यौगिक है और उस यौगिक में कोई परमाणु है, तो आपको देखना है कि उस परमाणु के ऊपर कितना आवेश है। वो आवेश वास्तविक भी हो सकता है और आभासी भी हो सकता है। तो किसी यौगिक में किसी परमाणु के ऊपर जितना वास्तविक या आभासी आवेश होता है उसे कहते हैं उस यौगिक में उस परमाणु की ऑक्सीकरण संख्या। जैसे मान लो मेरे पास एक यौगिक है FeCl3 है, मान लो FeCl3। आपको पता है कि FeCl3 जब भी आयनों में टूटेगा तो कैसे टूटेगा, Fe के ऊपर तो आएगा तीन इकाई धनावेश और ये बनेंगे तीन बनेंगे Cl नेगेटिव ऐसे। तो आपको एक बात पता चली कि Fe के ऊपर आवेश कितना है, प्लस तीन है। इस यौगिक में Fe के ऊपर प्लस तीन आवेश है, तो इसका मतलब FeCl3 में Fe की ऑक्सीकरण संख्या प्लस थ्री है। और एक Cl परमाणु के ऊपर कितना ऋण आवेश है, एक इकाई ऋण आवेश है। देखो एक बात बताता हूं मैं आपको, थ्री सी एल नेगेटिव का मतलब पता क्या है? थ्री सी एल नेगेटिव का मतलब है C L negative plus C L negative plus C L negative, ये है इसका मतलब। यानी हर एक सी एल परमाणु के ऊपर कितना ऋणावेश है, एक इकाई ऋणावेश। तो मैं सी एल के ऊपर लिख सकता हूं माइनस वन। तो आपको देखना है कि इस FeCl3 में एक Fe परमाणु के ऊपर कितना आवेश है और एक Cl परमाणु के ऊपर कितना आवेश है। और हमने जब देखा तो हमें पता चला कि एक Fe परमाणु के ऊपर तीन इकाई धनावेश है और एक Cl परमाणु के ऊपर एक इकाई ऋणावेश है। तो किसी भी यौगिक में कोई भी जो परमाणु है जिसका आपको ऑक्सीकरण संख्या निकालना है, आपको देखना है उस परमाणु के ऊपर कितना आवेश है, और वो आवेश वास्तविक भी हो सकता है, जैसा कि यहां दिखाई दिया आपको ये वास्तविक आवेश है, और वो आवेश आभासी भी हो सकता है। अब बच्चों के दिमाग में क्वेश्चन आता है कि सर वास्तविक आवेश या आभासी आवेश कहां से आ गए? तो मैं आपको एक बात बताता हूं कि जो आयनिक यौगिक होते हैं ना, आयनिक यौगिक, आयनिक यौगिक आयनों में टूटते हैं, जैसे मैंने अभी यहां FeCl3 को आपको तोड़ के दिखा दिया। आयनिक यौगिक आयनों में टूटते हैं और जितने भी आयनिक यौगिक हैं उनके परमाणुओं के ऊपर वास्तविक आवेश होता है। इस बात को दिमाग में घुसा लो अपने। जितने भी आयनिक यौगिक होते हैं उनके परमाणुओं पर होता है वास्तविक आवेश, और जितने भी सहसंयोजक यौगिक होते हैं उनके परमाणुओं पर होता है आभासी आवेश। मान लो कोई सहसंयोजक यौगिक है, फॉर एग्जाम्पल हमारे पास है HCl है, मान लो HCl तो एक सहसंयोजक यौगिक है, और सहसंयोजक यौगिक है, ये है NaCl है एक आयनिक यौगिक। तो आपको पता है कि NaCl में Na का इलेक्ट्रॉन पूर्ण रूप से Cl के कक्षाओं में प्रवेश कर जाता है, जिसके कारण Na के ऊपर वास्तविक धनावेश और Cl के ऊपर वास्तविक ऋणावेश आ जाता है। तो ये तो एक आयनिक यौगिक है। आयनिक यौगिक उसे कहते हैं जिसमें आयनिक बंध बनता हो, और आयनिक बंध बनाने की शर्त यह है कि इलेक्ट्रॉन एक परमाणु से दूसरे परमाणु के ऊपर ट्रांसफर होना चाहिए। और जब इलेक्ट्रॉन एक परमाणु से दूसरे परमाणु के ऊपर ट्रांसफर होगा तो जिस परमाणु से इलेक्ट्रॉन निकलेगा उसके ऊपर तो वास्तविक धनावेश आ ही जाएगा, और जिस परमाणु में इलेक्ट्रॉन प्रवेश करेगा उसके ऊपर तो वास्तविक ऋणावेश आ ही जाएगा। इसका मतलब साफ है कि आयनिक यौगिकों में परमाणुओं के ऊपर वास्तविक आवेश होता है, क्योंकि इलेक्ट्रॉन का एक परमाणु की कक्षाओं से दूसरी परमाणु की कक्षाओं में वास्तविक रूप से स्थानांतरण होता है। जबकि यदि आप किसी सहसंयोजक यौगिक की बात करो तो आपको पता है सहसंयोजक यौगिक उन्हें कहते हैं जिनमें सहसंयोजक बंध हो, और सहसंयोजक बंध है यदि ये एक, तो इसमें एक इलेक्ट्रॉन इसका होगा एक इसका, दोनों इलेक्ट्रॉन बिल्कुल बीच में रहने चाहिए। पर आपको पता है कि दोनों में Cl की विद्युत ऋणात्मकता ज्यादा है, इसलिए इलेक्ट्रॉन का जोड़ा जिसे आप कहते हो बंध युग्म या बॉन्ड पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन, वो bond pair of electron Cl की तरफ आंशिक रूप से विस्थापित होगा, स्लाइटली जो है वो डिस्प्लेस्ड होगा या शिफ्ट होगा किसकी तरफ, Cl की तरफ। और Cl की तरफ सरका होगा तो Cl के ऊपर आंशिक ऋणावेश आ जाएगा और हाइड्रोजन के ऊपर आ जाएगा आंशिक धनावेश। तो क्या हाइड्रोजन का इलेक्ट्रॉन पूर्ण रूप से Cl की कक्षाओं में प्रवेश कर गया है? नहीं, वो Cl की तरफ थोड़ा सा सरका है, थोड़ा सा डिस्प्लेस हुआ है Cl की तरफ। इसलिए ये जो आवेश होते हैं ना, इन आवेश को हम कहते हैं आभासी आवेश। ठीक है, तो ध्यान रखना आपको कि कोई भी यौगिक है, उस यौगिक में कोई भी परमाणु है, आपको उस परमाणु के ऊपर आवेश देखना है, चाहे वो वास्तविक आवेश हो चाहे वो आभासी आवेश हो, और उस आवेश को ही हम कहेंगे उस यौगिक में उस परमाणु की ऑक्सीकरण संख्या। बताओ समझ में आई क्या बात? तो यहां हमने हेडिंग लिखी है ऑक्सीकरण संख्या। ठीक है, तो हम यहां इसकी परिभाषा लिख सकते हैं, किसी, किसी यौगिक में, किसी यौगिक में किसी परमाणु की, किसी यौगिक में किसी परमाणु की, किसी यौगिक में किसी परमाणु की ऑक्सीकरण संख्या, ऑक्सीकरण संख्या उस परमाणु पर उपस्थित, उस परमाणु पर उपस्थित वास्तविक, उस परमाणु पर उपस्थित वास्तविक या आभासी, वास्तविक या आभासी, वास्तविक या आभासी आवेश, वास्तविक या आभासी आवेश के बराबर होती है। बताओ समझ में आई क्या बात? यदि कोई आपसे पूछता है कि ऑक्सीकरण संख्या किसे कहते हैं, तो आपका जवाब होना चाहिए कि आपके पास कोई यौगिक है और उस यौगिक में किसी परमाणु की ऑक्सीकरण संख्या आपको देखनी है, तो उस परमाणु के ऊपर आवेश देख लो, चाहे वो वास्तविक आवेश हो और चाहे वो आभासी आवेश हो। जैसे मैंने आपको एक एग्जाम्पल दिया था, अभी एक और एग्जाम्पल देता हूं। चलो अभी तो एग्जाम्पल दिया था F E C L three का, ठीक है। चलो F E C L three को ही देख लेते हैं। जैसे F E C L three में, F E C L three में एफ ई की ऑक्सीकरण संख्या, F E C L three में एफ ई की ऑक्सीकरण संख्या, यदि F E C L three में एफ ई की ऑक्सीकरण संख्या आपको देखनी है तो अभी आपको पता चला कि एफ ई के ऊपर कितना आवेश था, तीन इकाई धनावेश, तो यहां लिखूंगा मैं plus three. F E C L three में एफ ई की ऑक्सीकरण संख्या प्लस थ्री होगी और F E C L three में सी एल की ऑक्सीकरण संख्या कितनी थी, एक सी एल के ऊपर एक इकाई ऋणावेश था, तो यहां हम लिख सकते हैं माइनस वन, ठीक है। अच्छा एक बात बताता हूं, बहुत बढ़िया, समझना ध्यान से जरा। एक हेडिंग लिखते हैं नोट। देखो आपकी जो ये ऑक्सीकरण संख्या है, देखो धनात्मक भी है, ऋणात्मक भी है, और शून्य भी हो सकती है और भिन्नात्मक भी हो सकती है, फ्रैक्शनल हो सकती है, ध्यान रखना इस चीज का। तो मैं यहां लिख दूं कि जो ऑक्सीकरण संख्या है, होती है ना, ऑक्सीकरण संख्या धनात्मक को आप क्या लिख सकते हो, पॉजिटिव, कॉमा, ऋणात्मक को लिख सकते हो नेगेटिव। ऑक्सीकरण संख्या धनात्मक भी हो सकती है, ऋणात्मक भी हो सकती है, शून्य भी हो सकती है और भिन्नात्मक भी हो सकती है। भिन्नात्मक को आप कह सकते हो फ्रैक्शनल, ठीक है, भिन्नात्मक लिख दूं, फ्रैक्शनल कह सकते हो आप, फ्रैक्शनल हो सकती है। बताओ ध्यान रखोगे क्या इस चीज को?
मतलब यदि आप किसी परमाणु की ऑक्सीकरण संख्या निकालने जा रहे हो किसी यौगिक में, तो उसकी ऑक्सीकरण संख्या धनात्मक भी आ सकती है, जैसे ये आई धनात्मक, और ऋणात्मक भी आ सकती है, जैसे ये आई, जीरो भी आ सकती है और भिन्नात्मक भी आ सकती है, यानी फ्रैक्शनल भी आ सकती है। ठीक है। अच्छा, एक चीज और बताता हूं आपको, बहुत बढ़िया, एक हेडिंग और लिखो, नोट। देखो क्या ध्यान रखना है आपको। देखो ऑक्सीकरण संख्या को जब भी आप दिखाते हो ना, ऑक्सीकरण संख्या को जब भी प्रदर्शित करते हो कि इसकी ऑक्सीकरण संख्या इतनी है, इसकी इतनी है, तो ऑक्सीकरण संख्या को सदैव सदैव प्लस या माइनस के चिन्ह, प्लस या माइनस के चिन्ह से प्रदर्शित करना चाहिए। बताओ इस चीज को याद रखोगे क्या आप? मतलब प्लस या माइनस का चिन्ह जरूर लगाना चाहिए। ऑक्सीकरण संख्या को सदैव प्लस या माइनस के चिन्ह से प्रदर्शित करते हैं, यूं लिख दूं, करते हैं। तो जब भी आप ऑक्सीकरण संख्या को प्रदर्शित करोगे तो इस चीज का ध्यान रखोगे कि प्लस या माइनस का साइन जरूर लिखना है वहां। हाँ, इतनी बात है कि जब आप जीरो को लिखोगे तो जीरो में तो प्लस माइनस लिखा ही नहीं जाने का। तो यदि किसी तत्व की ऑक्सीकरण संख्या जीरो आई तो जीरो में तो प्लस या माइनस का निशान लगाना ही नहीं है। पर यदि जीरो के अलावा नॉन जीरो कुछ भी आया, अशून्य अंक कुछ भी आया, तो वहां तो प्लस या माइनस जरूर लगा देना है। ठीक है। अच्छा, अभी एक बात बताई थी मैंने आपको, उसे भी लिख लो, कभी भूल जाओ आप। मतलब जो हमने परिभाषा पढ़ी यहाँ ऑक्सीकरण संख्या की, इस परिभाषा में हमने पढ़ा किसी यौगिक में किसी परमाणु की ऑक्सीकरण संख्या उस पर उपस्थित उस पर उपस्थित वास्तविक या आभासी आवेश के बराबर होती है। वास्तविक आवेश कौन से यौगिकों में मिलता है बताओ, बताओ वास्तविक आवेश कौन से यौगिकों में मिलता है? अभी समझाया था ना मैंने, तो यहां लिख लो आप। वास्तविक आवेश यदि कोई पूछता है कि वास्तविक आवेश कौन से यौगिकों में होता है, कौन से यौगिकों के परमाणुओं में वास्तविक आवेश पाया जाता है, तो वास्तविक आवेश में तो आप लिखोगे आयनिक यौगिकों में, आयनिक यौगिकों में। तो जितने भी आयनिक यौगिक हैं उनके परमाणुओं में वास्तविक आवेश देखने को आपको मिलेगा उनके परमाणुओं के ऊपर। और आभासी आवेश या फिर काल्पनिक आवेश, ऐसे भी कह सकते हो आप। आभासी आवेश आपको देखने को मिलेगा कौन से यौगिकों में बताओ? आभासी आवेश आपको देखने को मिलेगा सहसंयोजक यौगिकों में, सहसंयोजक यौगिकों में, सहसंयोजक यौगिकों में। बताओ ध्यान रखोगे क्या इस बात का? ठीक है, तो ऑक्सीकरण संख्या का मतलब यह हुआ कि कोई भी यौगिक है उसमें किसी भी परमाणु के ऊपर कितना आवेश है, कितने इकाई धनावेश है या कितने इकाई ऋणावेश है, उसके परमाणु के ऊपर जितना भी आवेश होगा ना उसे हम ऑक्सीकरण संख्या कहते हैं। ऐसा जरूर हो सकता है कि एक परमाणु है वो किसी यौगिक में तो कुछ ऑक्सीकरण संख्या दिखा रहा और दूसरे यौगिक में कुछ और ऑक्सीकरण संख्या दिखा रहा। इसका मतलब साफ है कि यदि कोई भी यौगिक आपके पास है, उस यौगिक में किसी परमाणु की ऑक्सीकरण संख्या आपने देख ली जितनी भी आई, तो दूसरे यौगिक में उसी परमाणु की ऑक्सीकरण संख्या बदल सकती है। ऐसा जरूरी नहीं है कि हर एक परमाणु की ऑक्सीकरण संख्या हर एक यौगिक में एक जैसी ही हो। फिर तो हम यौगिक की बात ही ना करते, हम तो सीधी परमाणु की बात करते कि इस परमाणु की ऑक्सीकरण संख्या हमेशा इतनी होगी। ठीक है, तो जल्दी से पॉज करके लिख लो या फिर स्क्रीनशॉट ले लो, फिर मैं सिखाऊँगा आपको ऑक्सीकरण संख्या ज्ञात करने के नियम कि क्या-क्या नियम हैं। लिख लिया बेटे? ठीक है। तो बच्चे इस चीज से बहुत ज्यादा परेशान होते हैं जब भी ऑक्सीकरण संख्या निकालने की आवश्यकता आती है ना, जब भी आवश्यकता पड़ती है ऑक्सीकरण संख्या निकालने की, तो बच्चे कहते हैं कि सर इसकी ऑक्सीकरण संख्या कितनी होगी, सर इसकी ऑक्सीकरण संख्या कितनी होगी। ऑक्सीकरण संख्या की जरूरत हमेशा पड़ती है जब तक आप केमिस्ट्री पढ़ोगे, जब तक आपको oxidation number की जरूरत पड़ेगी। चाहे आप किसी भी लेवल की केमिस्ट्री पढ़ रहे हैं, चाहे आप अलेवेंथ की पढ़ रहे हैं, ट्वेल्थ की पढ़ रहे हैं, या फिर ग्रेजुएशन की या पोस्ट ग्रेजुएशन की, कुछ भी पढ़ रहे, कहीं भी आप केमिस्ट्री पढ़ोगे तो oxidation number की तो जरूरत पड़ेगी। और यदि यह चीज बेसिक्स आपको क्लियर नहीं है, oxidation number क्या है और oxidation number कैसे निकाला जाता है, यदि इस बारे में आपको नॉलेज नहीं है तो फिर तो अगली क्लासेस में प्रॉब्लम होनी ही है, पक्की बात है, बिल्कुल एकदम। ठीक है, देखो चलो अच्छा एक हेडिंग लिख लो आप, हेडिंग लिखो oxikaran sankhya gyat karne ke niyam। हेडिंग लिख लो oxikaran sankhya gyat karne ke niyam। अब हम सीखेंगे कि किसी यौगिक में किसी परमाणु की ऑक्सीकरण संख्या कैसे ज्ञात की जाती है और उस ऑक्सीकरण संख्या को ज्ञात करने के कौन-कौन से नियम हैं। ठीक है, तो सबसे पहला नियम क्या है, देखो सबसे पहला नियम है कि आपके पास कोई पदार्थ है या तो मुक्त अवस्था में है और या फिर वो तत्व है। तत्व को मैं कह सकता हूं तात्विक अवस्था। तो या तो कोई मुक्त अवस्था में हो और या फिर कोई हो एलिमेंट के फॉर्म में, तत्व की अवस्था में। तो ऐसी अवस्था में ऑक्सीकरण संख्या हमेशा कितनी होगी? जीरो होगी। ठीक है, तो मैं यहां लिखता हूं मुक्त, मुक्त या तात्विक, तात्विक तो समझ रहे तत्व के रूप में, अभी बताऊंगा कैसे। मुक्त या तात्विक अवस्था में, मुक्त या तात्विक अवस्था में ऑक्सीकरण संख्या, ऑक्सीकरण संख्या हमेशा कितनी होगी? जीरो होगी। कैसे? जैसे मैं आपको एग्जांपल दे सकता हूं, मैं एग्जांपल दे सकता हूं जैसे H2 है, यहां लिख देता हूं जैसे, जैसे H2, H2 तो एक अणु है और मुक्त है। जब तक ये H था तो मुक्त नहीं था, पर H2 तो मुक्त है। मुक्त अवस्था में इसका मतलब H2 में कितने H हैं? दो, दोनों की ऑक्सीकरण संख्या जीरो होगी और इस पूरे H2 की कुल ऑक्सीकरण संख्या भी जीरो होगी। तो H2 मुक्त अवस्था में तो इसकी ऑक्सीकरण संख्या कितनी होगी? जीरो। जैसे मैं आपको कह दूं कि He2 है, कहीं He2 लिखा हुआ है <laughs> तो इसकी ऑक्सीकरण संख्या भी कितनी होगी? जीरो होगी। जैसे मैं कह दूं कि मान लो N2 लिखा हुआ है तो N2 की भी ऑक्सीकरण संख्या कितनी होगी? जीरो। N2 की भी जीरो होगी और N2 में दो N परमाणु हैं, दोनों की अलग-अलग भी जीरो होगी। मतलब N2 में N की ऑक्सीकरण संख्या जीरो होगी और N2 के पूरी ऑक्सीकरण संख्या भी कितनी होगी? जीरो। जैसे मैं लिखूं P4, P4 में हर एक P परमाणु की ऑक्सीकरण संख्या जीरो होगी। जैसे मैं लिखूं S8, S8 में सल्फर के आठों परमाणुओं की अलग-अलग ऑक्सीकरण संख्या जीरो होगी। जैसे मैं लिखूं Na, यदि कहीं सोडियम लिखा हुआ है ना खाली और इसके ऊपर कोई आवेश नहीं है, तो यानी ये एक तत्व है, तात्विक अवस्था है इसकी ये, ठीक है, एलिमेंट के फॉर्म में लिखा हुआ है, तो इसकी भी ऑक्सीकरण संख्या कितनी होगी? जीरो। और यदि मैंने लिख दिया He, यहां देखो यहां तो He2 लिखा था, यहां He, तो यहां तो वो अणु के रूप में था और यहां ये तत्व या परमाणु के रूप में, और इसके ऊपर कोई आवेश है नहीं, तो यहां इसकी ऑक्सीकरण संख्या कितनी होगी? जीरो होगी। तो यदि कोई आपको इस तरह, ये तो मैंने कुछ एग्जाम्पल बताया आपको, यदि कहीं आपको O2 भी लिखा हुआ आ रहा ना, O2, तो O2 में O की ऑक्सीकरण संख्या जीरो होगी और O2 की कुल ऑक्सीकरण संख्या भी जीरो ही होगी, ठीक है, क्योंकि O2 में दो परमाणु हैं O के, O और O, पहले O की भी ऑक्सीकरण संख्या जीरो और दूसरे O की भी ऑक्सीकरण संख्या जीरो, तो टोटल ऑक्सीकरण संख्या जीरो ही तो बैठी उसकी।
तो जितने भी आपको मुक्त अवस्था में इस तरह H2, He2, N2, P4, S8 ये सब मुक्त अवस्था में है। और तात्विक अवस्था ऐसी होती है जैसे Na एक तत्व एक संकेत लिख दिया परमाणु का He, तो इनमें ऑक्सीकरण संख्या कितनी लिखनी है आपको, जीरो लिखनी है, ठीक है। दूसरा नियम, ये जो पहला नियम है ना बहुत काम का है। यदि कहीं मुक्त अवस्था में मिले या तत्व अवस्था में कुछ भी लिखा हुआ मिले तो समझ जाओ उसकी ऑक्सीकरण संख्या जीरो है। अब आ जाओ आप नंबर दो पे। यदि आपको कहीं L I, N A, K, R B, C S और एफ आर ये मिल जाएं लिखे हुए, इन सब की ऑक्सीकरण संख्या, इन सब की ऑक्सीकरण संख्या, ठीक है, यहां अंक की बिंदी लगनी चाहिए, इन सब की ऑक्सीकरण संख्या हमेशा होती है प्लस वन। कितनी होती है? Plus one. अब बच्चों के दिमाग में क्वेश्चन आता है कि सर क्यों, मतलब आपने बताया मुक्त या तत्व अवस्था में ऑक्सीकरण संख्या जीरो है, तो ये भी तो देखिए जरा यहां, ये, ये एन ए यहां भी लिख दिया आपने, यहां भी लिख दिया एन ए, यहां तो आप कह रहे कि ऑक्सीकरण संख्या जीरो होगी और यहां आपने कह दिया ऑक्सीकरण संख्या प्लस वन होगी। <laughs> बड़ी अजीब बात है। देखो वहां एन ए अकेला था, वहां एन ए मुक्त अवस्था में अकेला पड़ा हुआ था। जब एन ए अकेला है तो उसकी ऑक्सीकरण संख्या बेटे जीरो ही होगी और लिखा हुआ मुक्त अवस्था में या तात्विक अवस्था में। और यहां ये जो L I N A K R B C S F R हमने लिखे हैं ये किसी यौगिक के अंदर हैं। मुक्त अवस्था की बात वो पहले पॉइंट में होगी, बस अब मुक्त अवस्था की बात नहीं होने की बिल्कुल भी। ये जितने भी नीचे लिखे हुए ना एल आई एन ए, जैसे एन ए है, एन ए अकेला पड़ा हुआ तो उसकी अकेला है तो मुक्त अवस्था में है या तात्विक अवस्था में तो, तो ऑक्सीकरण संख्या जीरो होगी। पर यदि एन ए का मैंने एक यौगिक बना दिया N A two C O three ये बना दिया, तो यहां कोई एन ए मुक्त अवस्था में है, मुक्त अवस्था में तो नहीं है एन ए। और यदि एन ए मुक्त अवस्था में नहीं है तो इसका मतलब इसकी ऑक्सीकरण संख्या जीरो नहीं है। अब तो ये संयुक्त अवस्था में किसी यौगिक के अंदर अपनी हिस्सेदारी दिखा रहा है, तो यहां इसकी ऑक्सीकरण संख्या प्लस वन होगी भाई, कितनी होगी? Plus one. तो मुक्त अवस्था की बात तो सिर्फ पहले पॉइंट में थी। इसी तरीके से ये जितने भी L I N A K R B C S F R हैं, इन सब की ऑक्सीकरण संख्या प्लस वन होती है। क्यों होती है, कारण मैं बताऊंगा। देखो अब यूं बताओ, आवर्त सारणी में पढ़ा था आपने L I N A K R B C S F R, ये फर्स्ट ग्रुप के एलिमेंट हैं। कौन से तत्व हैं? प्रथम वर्ग के तत्व हैं ये, और इन्हें कहते हैं क्षार धातु। यहां ब्रैकेट में लिख दूं मैं, इन्हें कहते हैं क्षार धातु। इन्हें कुल मिलाकर आप क्षार धातु कह सकते हो। क्यों कह सकते हो? एस ब्लॉक एलिमेंट में मैं डिस्कस करूंगा उस वाले यूनिट में।
वैसे बताने को तो अभी बता दूँगा, आपको ध्यान रखना है कि इनके ऑक्साइड और हाइड्रोक्साइड जितने भी बनेंगे वे सब क्षारीय होंगे। कैसे होंगे? क्षारीय। जैसे सोडियम का एक हाइड्रोक्साइड बनाऊँ, NaOH, बताओ NaOH प्रबल क्षार नहीं है क्या? है ना प्रबल क्षारक? और जब प्रबल क्षारक है तो इनके ऑक्साइड और हाइड्रोक्साइड, ये फर्स्ट ग्रुप के जितने भी एलिमेंट हैं, प्रथम वर्ग के जितने भी तत्व हैं, इनके ऑक्साइड और हाइड्रोक्साइड बेस होते हैं, बेसिक होता है इनका नेचर, क्षारीय प्रकृति होती है, इसलिए इन फर्स्ट ग्रुप के सारे एलिमेंट्स को हम कहते हैं क्षार धातु। क्या कहते हैं? क्षार धातु या एल्कली मेटल। क्लियर? तो जब ये सारे फर्स्ट ग्रुप के एलिमेंट हैं तो मुझे यूँ बताओ इनकी आउटर मोस्ट ऑर्बिट में कितने इलेक्ट्रॉन होंगे? पहले वर्ग के तत्व में तो बाहरी कक्षा में कितने इलेक्ट्रॉन होंगे? इनके आउटर मोस्ट ऑर्बिट में एक ही तो इलेक्ट्रॉन होगा। और जब इनकी बाहरी कक्षा में एक इलेक्ट्रॉन है तो आठ करने के लिए क्या करेंगे? ये कोई सात इलेक्ट्रॉन लेंगे, नहीं तो सात इलेक्ट्रॉन लेने में तो बहुत एनर्जी वेस्ट हो जाएगी। ये अपना एक इलेक्ट्रॉन निकाल देंगे, एक इलेक्ट्रॉन को त्याग देंगे। और जैसे ही इन्होंने एक इलेक्ट्रॉन त्याग दिया, इनके ऊपर कितना आवेश आ जाएगा? एक इकाई धन आवेश आ जाएगा। पता है ना आपको, जब कोई परमाणु एक इलेक्ट्रॉन को छोड़ता है तो उसके ऊपर एक इकाई धनावेश आ जाता है, और जब इनके ऊपर एक इकाई धनावेश आ जाएगा तो इसीलिए हम कह रहे हैं कि प्रथम वर्ग के जितने भी तत्व हैं उन सबकी ऑक्सीकरण संख्या प्लस वन होती है। प्रथम वर्ग के जितने भी तत्व हैं उन सबकी ऑक्सीकरण संख्या कितनी होती है? प्लस वन, क्योंकि फर्स्ट ग्रुप के जितने भी तत्व हैं उनकी बाहरी कक्षा में कितने इलेक्ट्रॉन हैं? एक इलेक्ट्रॉन है, और एक इलेक्ट्रॉन बाहरी कक्षा को संतृप्त करने के लिए एक इलेक्ट्रॉन को त्यागना ज्यादा उचित है कि किसकी तुलना में? सात इलेक्ट्रॉनों को ग्रहण करने की तुलना में, क्योंकि सात इलेक्ट्रॉन को ग्रहण करने में तो बहुत ज्यादा एनर्जी वेस्ट होगी, बहुत ज्यादा काम करना पड़ेगा, फायदा तो उतना ही है। तो सात इलेक्ट्रॉनों को क्यों लेंगे वे? वे तो एक इलेक्ट्रॉन को छोड़ देंगे बाहर, और जब एक इलेक्ट्रॉन को छोड़ेंगे तुरंत उनके ऊपर एक इकाई धनावेश आ जाएगा। जैसे आपने बहुत, बहुत जगह देखा होगा कि सोडियम है, सोडियम के पास 11 तो होते हैं इलेक्ट्रॉन और 11 होते हैं प्रोटॉन, और यदि इसने एक इलेक्ट्रॉन निकाल दिया अपना बाहर तो सोडियम के ऊपर धनावेश आ जाएगा। सोडियम के ऊपर क्यों आया धनावेश? इसलिए आया क्योंकि 11 इलेक्ट्रॉन थे, एक निकाल दिया तो इलेक्ट्रॉन कितने बचे? 10। और यहाँ 11 प्रोटॉन थे, प्रोटॉन तो नहीं निकाल रहा तो प्रोटॉन तो अब भी 11 ही है। पहले तो 11 इकाई ऋणावेश, इलेक्ट्रॉन के ऊपर कैसा आवेश होता है? ऋणावेश। 11 इकाई ऋणावेश 11 इकाई धनावेश को उदासीन कर रहा था, जितना ऋणावेश था उतना ही धनावेश था, इसलिए इसके ऊपर कुछ आवेश दिखाया नहीं, यहाँ दिखाया तो नहीं कोई आवेश।
और यहाँ क्या हुआ, यहाँ ऋणावेशित इलेक्ट्रॉन तो हैं 10 और धनावेशित प्रोटॉन है 11, क्योंकि एक इलेक्ट्रॉन निकाल दिया ना आपने, तो 10 इलेक्ट्रॉन 10 प्रोटॉन को तो उदासीन कर देंगे, पर वो जो एक प्रोटॉन 11वां प्रोटॉन है उसे कौन उदासीन करेगा? उसे तो कोई भी नहीं करने का उदासीन। और जब उसे कोई उदासीन नहीं करेगा तो वो धनावेशित प्रोटॉन ही अपना कब्जा कर लेगा इस पे परमाणु के ऊपर और कहेगा कि देखो मेरा राज हो गया। तो 10 इलेक्ट्रॉन ने 10 प्रोटॉन को उदासीन कर दिया, पर वो जो 11वां प्रोटॉन है उसे उदासीन करने वाला कोई बचा ही नहीं है, उसे तो आपने निकाल दिया जो 11वें प्रोटॉन को उदासीन करता, इसलिए परमाणु के ऊपर एक इकाई धनावेश आ जाएगा। इसका मतलब साफ है कि कोई भी परमाणु, मतलब मैं ऑक्सीकरण संख्या की एक और परिभाषा आपको बता सकता हूं, एक परिभाषा तो मैंने बताई दी आपको। ऑक्सीकरण संख्या की एक बहुत बढ़िया परिभाषा है। परिभाषा यह है कि कोई भी परमाणु है, वो परमाणु चाहता है कि उसकी बाहरी कक्षा संतृप्त हो जाए, उसकी बाहरी कक्षा में 8 इलेक्ट्रॉन हो जाएँ। तो कोई भी परमाणु अपनी बाहरी कक्षा को संतृप्त करने के बाद या संतृप्त करने के चक्कर में या संतृप्त करने के लिए, मतलब परमाणु चाहता है कि उसकी बाहरी कक्षा में कितने इलेक्ट्रॉन हो जाएँ, 8। तो कोई भी परमाणु अपनी बाहरी कक्षा को संतृप्त करने के बाद अपने ऊपर जितने आवेश को प्राप्त कर लेता है उस आवेश की मात्रा को भी हम ऑक्सीकरण संख्या कहते हैं। जैसे ये सारे फर्स्ट ग्रुप के एलिमेंट हैं, इनकी सबकी बाहरी कक्षा में एक इलेक्ट्रॉन था, 8 करने के लिए इन्होंने अपना एक एक इलेक्ट्रॉन निकाल दिया। नॉर्मली ये एक इलेक्ट्रॉन छोड़ देंगे, और जैसे ही ये एक इलेक्ट्रॉन को निकाल लेंगे इनके ऊपर कितना आवेश आ जाएगा, कितना आवेश इनके सिर के ऊपर रखा जाएगा, कितना रखा जाएगा, प्लस वन। इसीलिए तो मैं कह रहा कि L I N A K R B C S F R की ऑक्सीकरण संख्या कितनी होती है, प्लस वन होती है, याद रखोगे। अच्छा, ये तो हो गए फर्स्ट ग्रुप के एलिमेंट। यदि मैं सेकंड ग्रुप के एलिमेंट की बात करूँ, B E M G C A S R B A R A, और कहूँ कि इनकी ऑक्सीकरण संख्या बताओ कि इनकी ऑक्सीकरण संख्या कितनी होगी, तो आपको बता देना चाहिए कि ये सारे सेकंड ग्रुप के एलिमेंट हैं और द्वितीय वर्ग के तत्व हैं, तो आउटर मोस्ट ऑर्बिट में इनके दो दो इलेक्ट्रॉन हैं, और जब इनके बाहरी कक्षा में दो दो इलेक्ट्रॉन हैं तो 8 करने के लिए 6 इलेक्ट्रॉन तो लेने से गए, 6 इलेक्ट्रॉन लेने में तो दुनिया भर की एनर्जी लगानी पड़ेगी। ये अपने 2 इलेक्ट्रॉनों को छोड़ देंगे, और यदि ये 2 इलेक्ट्रॉनों को छोड़ देंगे तो इनके ऊपर आवेश कितना आ जाएगा? दो इकाई धनावेश आ जाएगा। इसका मतलब इन सब की ऑक्सीकरण संख्या होती है प्लस टू। कितनी होती है? Plus two. ध्यान रखना, सेकंड ग्रुप के एलिमेंट हैं B E M G C A S R B A R A. इन सब की ऑक्सीकरण संख्या प्लस टू आपको लेके चलनी किसी भी यौगिक में, ठीक है। और जैसे इन्हें कहते हैं, फर्स्ट ग्रुप के एलिमेंट को कहते हैं क्षार धातु, सेकंड ग्रुप के एलिमेंट को कहते हैं क्षारीय मृदा धातु, क्षारीय मृदा धातु, इन्हें कहते हैं क्षारीय मृदा धातु। वैसे तो मैं एस ब्लॉक एलिमेंट्स वाले यूनिट में पूरा डिस्कस करूंगा, इन सारी चीजों का पूरा पोस्टमार्टम करूंगा, पर थोड़ा सा हिंट देता हूं भाई। फर्स्ट ग्रुप के एलिमेंट को क्षार धातु क्यों कहा? क्योंकि इनके ऑक्साइड और हाइड्रोक्साइड कैसे होते हैं? क्षारीय होते हैं, प्रबल क्षार। और क्षारीय मृदा धातु इन्हें क्यों कहा? क्योंकि इनके भी ऑक्साइड क्षारीय होते हैं। पर इनके ऑक्साइड क्षारीय होने के साथ साथ एक खासियत और होती है इनमें, इनके ऑक्साइड क्षारीय होने के साथ साथ मिट्टी की तरह, मृदा की तरह अगलनीय होते हैं। क्या होते हैं? अगलनीय, ठीक है। आप एक कढ़ाई रखो अपने चूल्हे पे गैस के, या लकड़ी के चूल्हे पे रख लो, कोई से भी चूल्हे पे एक कढ़ाई रख लो, और उसमें जो है ना एक चमचा मिट्टी का डाल दो और गर्म करते रहो। बताओ मिट्टी गल जाएगी क्या? मिट्टी पिघल जाएगी गर्म हो गए। हमें पता है कि घी पिघल जाता है, हमें पता है बहुत सारी चीजें ठोस अवस्था में ऐसी हैं जो गर्म करने पर पिघल जाती हैं, जैसे प्लास्टिक भी पिघल जाएगी, मोम भी पिघल जाएगा, घी भी पिघल जाएगा, ठीक है। कुछ कम ताप पे पिघलेंगी, कुछ ज्यादा ताप पे पिघलेंगी, गलनांक जिसका जितना है उसके हिसाब से पिघल जाएंगी। पर क्या एक चमचा मिट्टी का कढ़ाई में रख के उसे पिघाल सकते हो आप? नहीं पिघलने का, वो वो गलने का नहीं है। तो जिस तरह मिट्टी अगलनीय होती है ना, इसी तरह इन सब के ऑक्साइड अगलनीय होते हैं। और इन सब के ऑक्साइड क्षारीय तो होते ही हैं, पर मृदा की तरह अगलनीय होते हैं। इसलिए इन सेकंड ग्रुप के सारे एलिमेंट्स को हम कहते हैं क्षारीय मृदा धातु। क्षारीय क्यों कहा? क्योंकि इनके ऑक्साइड क्षारीय हैं। मृदा क्यों कहा? क्योंकि मिट्टी की तरह इनके ऑक्साइड अगलनीय हैं। और धातु क्यों कहा? भाई धातु तो है ही हो। फर्स्ट ग्रुप के एलिमेंट को भी धातु कहा, सेकंड ग्रुप के एलिमेंट को भी धातु कहा, क्योंकि फर्स्ट और सेकंड ग्रुप के एलिमेंट्स की खासियत यह है कि पहले वर्ग के तत्वों की बाहरी कक्षा में एक इलेक्ट्रॉन है, आठ करने के लिए में एक इलेक्ट्रॉन देंगे। और सेकंड ग्रुप के एलिमेंट्स की बाहरी कक्षा में दो दो इलेक्ट्रॉन है, तो वे आठ करने के लिए दो इलेक्ट्रॉन देंगे, ना कि छह लेंगे। और जिस भी तत्व की आदत इलेक्ट्रॉन त्यागने की होती है ना, देने की होती है, उसे ही तो कहते हैं धातु। यदि कोई आपसे पूछता है धातु किसे कहते हैं, तो आपका जवाब होना चाहिए जिस तत्व की आदत इलेक्ट्रॉन त्यागने की हो उसे हम धातु कहते हैं। क्लियर बात?
तो ये हुआ दूसरा नियम। पहले नियम में बताया मुक्त या तात्विक अवस्था में ऑक्सीकरण संख्या जीरो दिखानी, जैसे इन सब की ऑक्सीकरण संख्या जीरो होगी। फिर बताया फर्स्ट ग्रुप के जितने भी एलिमेंट हैं उनकी ऑक्सीकरण संख्या प्लस वन होगी, L I N A K R B C S F R. फिर बताया सेकंड ग्रुप के जितने भी एलिमेंट है B M G C S R B A R A, उन सब की ऑक्सीकरण संख्या यौगिकों में कितनी होगी, प्लस टू होगी किसी भी यौगिक में। ठीक है, तीसरा नियम देखो, चलो अच्छा तीसरा नियम, तीसरा नियम है ये जो ऑक्सीजन है ना, ऑक्सीजन, ऑक्सीजन लिखा मैंने, ऑक्सीजन की ऑक्सीकरण संख्या, ऑक्सीजन की ऑक्सीकरण संख्या होती है नॉर्मली माइनस टू होती है, अधिकतर माइनस टू। ऑक्सीजन की ऑक्सीकरण संख्या माइनस टू होती है। अब बताऊं कारण बताऊं, ऑक्सीजन कौन से वर्ग का तत्व है, सोलहवें वर्ग का तत्व है। और ऑक्सीजन की बाहरी कक्षा में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं, छह इलेक्ट्रॉन होते हैं। तो मुझे यूं बताओ, जब ऑक्सीजन की बाहरी कक्षा में छह इलेक्ट्रॉन हैं तो आठ करने का क्या तरीका है उसके पास? भाई बाहरी कक्षा में छह इलेक्ट्रॉन हैं तो आठ करने के दो तरीके हैं, या तो छह के छह को धक्का दे दे बाहर कि मैं तुम्हें रखता नहीं हूं बिल्कुल भी, और या फिर दो इलेक्ट्रॉन ले ले, छह तो है ही, उसके बाद दो ले ले कहीं से, छह और दो कितने हो जाएंगे, आठ। पर यदि वो छह इलेक्ट्रॉनों को धक्का देगा ना तो एनर्जी बहुत ज्यादा लगेगी इसमें, या तो लगेगी या तो एब्जॉर्ब होगी, जो भी आप कहते हो, यानी एंथैल्पी चेंज बहुत ज्यादा होगा। छह इलेक्ट्रॉनों को बाहर निकालना बहुत मुश्किल है, जबकि दो इलेक्ट्रॉनों को लेना आसान है। तो जब ऑक्सीजन की बाहरी कक्षा में छह इलेक्ट्रॉन हैं तो वो छह को क्यों निकाल लेगा, वो तो दो को लेगा, क्योंकि दो को लेने में कम काम करना पड़ रहा। और जब वो दो इलेक्ट्रॉनों को लेगा तो उसके ऊपर आवेश कितना आ जाएगा, इलेक्ट्रॉन लेने से तो ऋणावेश आता है ना, इलेक्ट्रॉन ग्रहण करने से। उसने दो इलेक्ट्रॉन लिए तो कितना आवेश आया, माइनस टू। इसीलिए तो मैंने लिखा है यहां कि ऑक्सीजन की ऑक्सीकरण संख्या नॉर्मली कितनी होती है, माइनस टू होती है। पर आपको एक बात और ध्यान रखनी, कोमा करके लिख रहा मैं, जो परऑक्साइड होते हैं ना, परऑक्साइड, परऑक्साइड मैं आपको सिखाऊंगा। परऑक्साइड कहते हैं उसे जहां ऑक्सीजन की संख्या नॉर्मल से ज्यादा हो, संयोजकता नियम के अनुसार जितनी संख्या ऑक्सीजन परमाणुओं की होनी चाहिए उससे ज्यादा हो, तो वहां होता है, वहां हम कहते हैं परऑक्साइड। परऑक्साइड में यदि कोई भी परऑक्साइड है, जैसे एक परऑक्साइड का नाम आपने सुना होगा H two O two, hydrogen peroxide. इसी तरीके से N A two O two होता है सोडियम परऑक्साइड, ठीक है। तो परऑक्साइड में ऑक्सीजन की ऑक्सीकरण संख्या होती है माइनस वन, ध्यान रखना आपको। परऑक्साइड में ऑक्सीजन की, मैंने बताया ऑक्सीजन की ऑक्सीकरण संख्या नॉर्मली तो माइनस टू होती है, पर यदि कहीं आपको परऑक्साइड दिखता है तो वहाँ ऑक्सीजन की ऑक्सीकरण संख्या कितनी होती है, माइनस वन। और परऑक्साइड से भी ज्यादा हो सकती है ऑक्सीजन की संख्या। देखो मान लो आपके पास कोई भी यौगिक है और उस यौगिक में ऑक्सीजन संयोजकता के नियम के अनुसार है, तो ऑक्सीजन यदि संयोजकता के नियम के अनुसार है तो तो सामान्य बात है, और सामान्य बात है तो वहाँ तो ऑक्सीजन की ऑक्सीकरण संख्या माइनस टू होगी। और यदि ऑक्सीजन संयोजकता के नियम से ज्यादा है तो वो फिर ऑक्साइड नहीं है, वो है परऑक्साइड। और परऑक्साइड में ऑक्सीजन की ऑक्सीकरण संख्या कितनी होगी, माइनस वन। और यदि परऑक्साइड से भी ज्यादा होगी ना ऑक्सीजन की संख्या या मात्रा, तो उसे कहते हैं सुपर ऑक्साइड। क्या कहते हैं, सुपर ऑक्साइड। तो मैं यहाँ लिख दूँ, यहाँ, यहाँ लिख दूँ super, super oxide. Super oxide में, सुपर ऑक्साइड में ऑक्सीकरण संख्या माइनस एक बटे दो होगी। किसकी, ऑक्सीजन की। ये चीज ध्यान रखना, ऑक्सीजन की ऑक्सीकरण संख्या माइनस टू की आपको सबसे ज्यादा जरूरत पड़ेगी, परऑक्साइड में माइनस वन की बहुत कम जरूरत पड़ेगी, और सुपर ऑक्साइड में माइनस एक बटा दो की लगभग ना के बराबर जरूरत पड़ेगी, पर फिर भी पता होना चाहिए। और एक चीज और ध्यान रख लो भाई, एक चीज और ध्यान रख लो, ये जो ओ एफ टू एक यौगिक ऐसा है ऑक्सीजन डाइफ्लोराइड, इसमें ऑक्सीजन की ऑक्सीकरण संख्या जो है, इसमें ऑक्सीजन की ऑक्सीकरण संख्या प्लस टू हो जाती है, इतनी मजबूरी है इसकी, प्लस टू। कितनी, प्लस टू। कैसे हो जाती है, चलो यहाँ मैं बता दूँगा आपको। भाई फ्लोरीन सबसे ज्यादा विद्युत ऋणात्मक तत्व है, तो इसकी ऑक्सीकरण संख्या माइनस वन होगी। तो फ्लोरीन की बाहरी कक्षा में सात इलेक्ट्रॉन होते हैं ना, आठ करने के लिए वो क्या करेगा, एक इलेक्ट्रॉन लेगा ही तो, या सातों को धक्का देगा बाहर, एक लेगा वो, सात को निकालने में ज्यादा काम करना पड़ेगा, एक को लेने में इतना काम नहीं करना पड़ेगा। तो वो एक इलेक्ट्रॉन लेता है तो ऑक्सीजन की ऑक्सीकरण संख्या माइनस वन होती है। जैसे ही उसने, सॉरी सॉरी फ्लोरीन की, फ्लोरीन की ऑक्सीकरण संख्या क्या होती है, माइनस वन। भाई फ्लोरीन सत्रहवें ग्रुप का एलिमेंट है, हेलोजन है, और सत्रहवें ग्रुप का एलिमेंट है तो बाहरी कक्षा में सात इलेक्ट्रॉन, और बाहरी कक्षा में सात इलेक्ट्रॉन तो आठ करने के लिए वो सातों को निकालने का तो है नहीं, एक को लेगा, और जब वो एक इलेक्ट्रॉन को लेगा उसके ऊपर माइनस वन आवेश आ जाएगा। तो एफ की ऑक्सीकरण संख्या माइनस वन है, और कितने एफ हैं यहाँ, दो, तो माइनस टू, टोटल कितना इफेक्ट है माइनस टू का, और माइनस टू को खत्म करने के लिए ऑक्सीजन को प्लस टू नहीं दिखानी पड़ेगी ऑक्सीकरण संख्या। आप कहोगे कि सर ऑक्सीजन जो है, ऑक्सीजन की बाहरी कक्षा में भी तो छह इलेक्ट्रॉन है, और ऑक्सीजन की बाहरी कक्षा में छह इलेक्ट्रॉन है तो इसे भी दो लेके माइनस टू दिखानी चाहिए और इसे प्लस टू कर दो। भाई कोशिश तो ये भी कर रहा कि मैं भी इलेक्ट्रॉन ले लूं, मैं भी ले लूं, पर आपको यूं देखना पड़ेगा इन दोनों में ज्यादा विद्युत ऋणात्मक कौन है। ऑक्सीजन तो ज्यादा विद्युत ऋणात्मक नहीं है, फ्लोरीन ज्यादा विद्युत ऋणात्मक है। दोनों की तुलना करें तो फ्लोरीन तो पूरी आवर्त सारणी में सबसे ज्यादा विद्युत ऋणात्मक तत्व है, तो इसकी ही बात माननी जाएगी ना कि इसकी। और इसकी बात माननी जाएगी तो यो दिखाएगा ऑक्सीकरण संख्या माइनस वन, और दो हैं ये फ्लोरीन के परमाणु, दोनों मिला के कितने हो गए माइनस टू, और माइनस टू को खत्म करने के लिए इसे प्लस टू होना पड़ेगा, इसलिए लिखा मैंने ओ एफ टू में प्लस टू होती है ऑक्सीजन की ऑक्सीकरण संख्या। तो आपको ध्यान रखना है ऑक्सीजन की ऑक्सीकरण संख्या नॉर्मली माइनस टू, परऑक्साइड में माइनस वन। जब मैं क्वेश्चन कराऊंगा ये सारे आ जाएंगे एग्जाम्पल आपके। सुपर ऑक्साइड में माइनस हाफ और ओ एफ टू में प्लस टू होती है, रखोगे ध्यान, ठीक है। चलो फोर्थ रूल, चौथा नियम बता रहा मैं आपको। चौथा नियम यह है कि हाइड्रोजन की ऑक्सीकरण संख्या जो होती है ना बेटे, हाइड्रोजन की ऑक्सीकरण संख्या, हाइड्रोजन की ऑक्सीकरण संख्या नॉर्मली प्लस वन होती है, प्लस वन, क्योंकि हाइड्रोजन पहले वर्ग में ही तो रखा हुआ है और पहले वर्ग में रखा हुआ है तो बाहरी कक्षा में एक इलेक्ट्रॉन है, इसलिए ऑक्सीकरण संख्या प्लस वन ही बैठेगी। नॉर्मली उसका नेचर इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ही होगा, या तो वो इलेक्ट्रॉन देगा और एच पॉजिटिव में कन्वर्ट हो जाएगा। जैसे ही उसने इलेक्ट्रॉन दिया एच पॉजिटिव में कन्वर्ट हुआ, उसके ऊपर एक इकाई धनावेश आया तो प्लस वन आवेश आया, तो लिख दिया मैंने हाइड्रोजन की ऑक्सीकरण संख्या प्लस वन, ठीक है। पर एक बात ध्यान रखना, यदि कहीं हाइड्राइड है, हाइड्राइड, हाइड्राइड ऐसे होते हैं जैसे मैंने लिख दिया NaH, NaH का नाम है सोडियम हाइड्राइड, तो हाइड्राइड में H की ऑक्सीकरण संख्या प्लस वन नहीं होती है, हाइड्राइड में H की ऑक्सीकरण संख्या होती है माइनस वन। कितनी होती है? माइनस वन। जब हम क्वेश्चन सॉल्व करेंगे तो वहां सारी बातें और ज्यादा क्लियर हो जाएंगी। तो H की ऑक्सीकरण संख्या नॉर्मली तो प्लस वन है, कोमा करके लिख दूं हाइड्राइड, हाइड्राइड्स में, हाइड्राइड्स में कितनी होगी? माइनस वन होगी। हाइड्राइड्स में कितनी होगी? माइनस वन। ध्यान रखना आपको, H की ऑक्सीकरण संख्या नॉर्मली तो प्लस वन होगी और हाइड्राइड में माइनस वन। कैसे होगी देखो जरा, मैंने एक हाइड्राइड अभी लिखा था NaH, सोडियम हाइड्राइड। मुझे यूं बताओ सोडियम, ये लिखा हुआ सोडियम यहां देखो, सोडियम की ऑक्सीकरण संख्या कितनी होती है? प्लस वन, ये लिख दी प्लस वन, तो इसे तो माइनस वन होना ही पड़ेगा फिर, माइनस वन होना नहीं पड़ेगा। कोई भी आप यदि यौगिक लिखते हो तो पहले वाला हिस्सा यदि वो आयनिक यौगिक है या फिर वो कैसा भी यौगिक है, पहले तो हमेशा धन आयन वाला पार्ट और बाद में ऋण आयन वाला पार्ट लिखना चाहिए। तो हाइड्राइड में तो एच बाद में लिखा इसीलिए गया क्योंकि उसके, उसकी ऑक्सीकरण संख्या माइनस है और इसकी प्लस है, तो ये माइनस वन हुई नहीं हाइड्राइड में, और माइनस वन हुई तो ध्यान रखना एच की ऑक्सीकरण संख्या नॉर्मली तो प्लस वन होती है, पर हाइड्राइड में कितनी होती है, माइनस वन। रखोगे याद? चलो एक नियम और लिख दूं, इस पे है जगह भी, नंबर पांच, पांचवा नियम। पांचवा नियम आपको समझना है कि फ्लोरीन की ऑक्सीकरण संख्या हमेशा माइनस वन होगी। फ्लोरीन की ऑक्सीकरण संख्या, फ्लोरीन की ऑक्सीकरण संख्या सदैव लिख दूं, सदैव, इसमें कुछ सोचना नहीं कि अब क्या होगी अब क्या होगी। फ्लोरीन की ऑक्सीकरण संख्या हमेशा माइनस वन होगी भाई, क्योंकि fluorine is the most electronegative element of the periodic table. आवर्त सारणी का सबसे ज्यादा विद्युत ऋणात्मक तत्व है फ्लोरीन, और जब आवर्त सारणी का सबसे अधिक विद्युत ऋणात्मक तत्व फ्लोरीन है तो इसकी बाहरी कक्षा में सात इलेक्ट्रॉन है, आठ करने के लिए इसे एक इलेक्ट्रॉन चाहिए, या फिर यह बॉन्ड पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ खींच के रखेगा। यदि किसी के साथ सह संयोजक बंध भी बनाएगा ना, तो सह संयोजक बंध का जो इलेक्ट्रॉन का जोड़ा होगा, बॉन्ड पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन, उसे तो अपनी तरफ ही खींच के रखेगा यो, और अपनी तरफ खींच के रखेगा तो इसका मतलब हमेशा माइनस वन ऑक्सीडेशन स्टेट दिखाएगा हमेशा, ठीक है। तो इसलिए यहां लिखा है, क्या लिखा है, फ्लोरीन की ऑक्सीकरण संख्या सदैव क्या होती है, माइनस वन होती है, ठीक है। और इसके जो भाई हैं, पता ना तुम्हें, सत्रहवें ग्रुप का एलिमेंट है, यहां लिख दूं ब्रैकेट में सी एल भी इसका भाई है, बी आर बी और आई बी। इनकी ऑक्सीकरण संख्या माइनस वन भी हो सकती है या, या धनात्मक भी हो सकती है, जैसे plus one, plus three, plus seven, इस तरह भी हो सकती है, प्लस फाइव ऐसे भी हो सकती है। पर फ्लोरीन की ऑक्सीकरण संख्या कभी भी पॉजिटिव नहीं होगी, हमेशा माइनस वन दिखाएगा, फिक्स है। जल्दी से पोज करके लिखो या स्क्रीनशॉट लो, अगले नियम बताता हूं फिर आपको। पोज करके लिखो या स्क्रीनशॉट ले लो। लिख लिया बेटे? ठीक है। तो हमेशा ध्यान रखना है, नॉर्मली ऑक्सीकरण संख्या निकालना कोई मुश्किल काम नहीं है, बहुत आसान काम है।
ऑक्सीकरण संख्या निकालना बहुत आसान काम है। आपको तो सिर्फ इतनी बात ध्यान रखनी है कि जिस तत्व की ऑक्सीकरण संख्या आपको निकालनी है उस तत्व को तो छोड़ दो और बाकी तत्वों की ऑक्सीकरण संख्या ये जो नियम मैं आपको सिखा रहा इनके अनुसार लिख लो। और जिस तत्व की ऑक्सीकरण संख्या आपको निकालनी उसे मान लो आप x, उसकी ऑक्सीकरण संख्या को x मान लो, ऐसे निकल जाएगी ऑक्सीकरण संख्या। जैसे चलो अच्छा एक एग्जांपल वैसे ही बता दूं आपको रफली, बाद में तो मैं सिखाऊंगा ही। जैसे मान लो ये है Na2CO3, इसमें आपको C की ऑक्सीकरण संख्या बतानी, कार्बन की कितनी है। मैंने तो किसी भी नियम में सिखाई नहीं आपको कि कार्बन की ऑक्सीकरण संख्या इतनी होती है, बाकी तो सबको सिखा दिया। आपको बताया सोडियम की तो सिखाई, सोडियम की ऑक्सीकरण संख्या कितनी होती है, प्लस वन होती है, लिख दी ऊपर। कार्बन की मुझे निकालनी, जिसकी ऑक्सीकरण संख्या निकालनी है उसके ऊपर लिख दो आप एक्स। ऑक्सीजन, यहां ऑक्सीजन नॉर्मली प्रेजेंट है, कोई परऑक्साइड नहीं है, वो नॉर्मली है। तो ऑक्सीजन की ऑक्सीकरण संख्या मैंने बताई थी माइनस टू। भाई सोडियम की ऑक्सीकरण संख्या प्लस वन क्यों बताई थी, क्योंकि सोडियम पहले वर्ग का तत्व है, बाहरी कक्षा में एक इलेक्ट्रॉन होते हैं, आठ करने के लिए एक इलेक्ट्रॉन को छोड़ देगा, जैसे ही एक इलेक्ट्रॉन को छोड़ेगा इसके ऊपर प्लस वन आवेश आ जाएगा, इसलिए सोडियम की oxidation number plus one मान के चलनी चाहिए। ऑक्सीजन की बाहरी कक्षा में छह इलेक्ट्रॉन होते हैं, आठ करने के लिए दो लेगा तो oxidation number minus two, minus two आवेश आ जाएगा ना दो इलेक्ट्रॉन लेते ही। कार्बन का कोई नियम नहीं पढ़ाऊंगा मैं, इसकी निकालनी है हमें, ठीक है। देखो अब जरा, दो तो हैं हमारे पास सोडियम, और सोडियम की ऑक्सीकरण संख्या प्लस वन है, प्लस एक है कार्बन, एक ही तो है, सी के नीचे टू या थ्री तो नहीं लिखा हुआ, एक कार्बन है और कार्बन की ऑक्सीकरण संख्या हमने मान ली एक्स, जिसकी ऑक्सीकरण संख्या निकालनी उसकी एक्स मान लेनी चाहिए, प्लस तीन है ऑक्सीजन, तीन है ऑक्सीजन, और ऑक्सीजन की अकेले की कितनी होती है माइनस टू, बराबर क्या लिखूंगा जीरो, क्योंकि इस पूरे यौगिक के ऊपर Na2CO3 है ना, ये Na2CO3, इसके ऊपर तो कोई आवेश नहीं है भाई। यदि इसके ऊपर होता माइनस वन आवेश तो यहां बराबर के बाद माइनस वन लिखता मैं, और यदि इसके ऊपर होता प्लस वन आवेश तो बराबर के बाद प्लस वन लिखता, यदि उसके ऊपर माइनस टू आवेश होता तो प्लस बराबर के बाद लिखता माइनस टू। कोई आवेश इस सारे यौगिक के ऊपर नहीं है तो इसलिए मैंने जीरो लिखा। तो ये हो जाएगा दो एकम दो, प्लस के तो दो हो गए, प्लस एक्स, प्लस और माइनस की गुणा माइनस, तीन दूनी छः बराबर जीरो। माइनस के तो छः हैं और प्लस के दो हैं, तो कितने बचेंगे बताओ, माइनस के चार बचेंगे बराबर जीरो। तो x बराबर क्या हो जाएगा, माइनस के चार उधर जाके प्लस के चार। ऑक्सीकरण संख्या हमारी निकली प्लस फोर। हमेशा प्लस या माइनस के चिन्ह का प्रयोग करना चाहिए ऑक्सीकरण संख्या लिखते समय। तो यहाँ कार्बन का ऑक्सीकरण संख्या कितना है, प्लस फोर है। कार्बन का oxidation number कितना है, प्लस फोर। इसी तरीके से आपको यदि ये नियम याद है ना, अभी तो मैं और भी लिखवाऊंगा, पांच ही तो नियम बताए मैंने आपको। यदि ये नियम आपको याद है तो आप किसी भी यौगिक में किसी भी परमाणु की या किसी भी तत्व की ऑक्सीकरण संख्या इजीली निकाल सकते हो, कोई दिक्कत नहीं होगी। कितने नियम बताए मैंने आपको? आपको बताए पांच नियम। अब मुझे बताना है नियम नंबर छह। नंबर छह देखो, छठा नियम क्या है। ये जो धातुएं होती हैं ना, धातुएं, इन धातुओं की ऑक्सीकरण संख्या में एक खासियत होती है कि इनकी ऑक्सीकरण संख्या, धातुओं की ऑक्सीकरण संख्या सदैव धनात्मक होती है, सदैव पॉजिटिव। धनात्मक को पॉजिटिव लिख सकते हो आप। भाई धातुओं की ऑक्सीकरण संख्या हमेशा पॉजिटिव होती है, इसमें कोई शक तो नहीं है किसी को, समझ गए ना भाई। धातुओं की ऑक्सीकरण संख्या हमेशा पॉजिटिव क्यों होगी? क्योंकि धातु उसे कहते हैं जिसकी आदत इलेक्ट्रॉन देने की हो, इलेक्ट्रॉन दान करने की हो, इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग नेचर हो। और जब कोई अपने अंदर से इलेक्ट्रॉन निकाल रहा ना कोई परमाणु, तो उस परमाणु के ऊपर तो धनावेश ही आएगा, आएगा या नहीं आएगा धनावेश? तो इसलिए धातुओं की ऑक्सीकरण संख्या हमेशा कैसी होगी? पॉजिटिव होगी। ठीक है। अच्छा, नियम नंबर सात लिखो अब आप। सातवां नियम है उदासीन लिगेंड की ऑक्सीकरण संख्या। उदासीन लिगेंड की ऑक्सीकरण संख्या, उदासीन लिगेंड की ऑक्सीकरण संख्या हमेशा होती है जीरो। कितनी होती है? जीरो। उदासीन लिगेंड की ऑक्सीकरण संख्या हमेशा क्या होती है? जीरो। यहां ब्रैकेट में लिख दूंगा आपको, जैसे CO है, NH3 है, ये दोनों उदासीन लिगेंड हैं। अब यहां तुम्हारे दिमाग में क्वेश्चन बहुत परेशान कर रहा होगा <laughs> कि सर ये लिगेंड क्या है, ये तो पहली बार सुन रहे हैं हम, कितना अजीब सा नाम है लिगेंड। ठीक है, चलो मैं बताता हूं क्या होता है लिगेंड। वैसे तो ट्वेल्थ क्लास में इसकी ज्यादा जरूरत पड़ने वाली है, पर ऑक्सीकरण संख्या के बारे में इसकी जानकारी होनी चाहिए, कुछ मुश्किल नहीं है। देखो, मान लो मेरे पास एक जटिल यौगिक है, जटिल यौगिक, जटिल माने मुश्किल, कॉम्प्लेक्स। जटिल यौगिक को आप उपसह संयोजक यौगिक भी कह सकते हो, संकर यौगिक भी कह सकते हो, कॉम्प्लेक्स कंपाउंड भी कह सकते हो, कोऑर्डिनेट कंपाउंड भी कह सकते हो। बहुत सारे नाम है, मैंने नाम लिख दिया, मैं सारे नाम बारहवीं क्लास में आपको सिखाऊंगा। अभी तो समझ लो जटिल यौगिक है। जैसे मैं आपको कहूं, ये है ना सीओ, जैसे ये है एन आई सी ओ फोर, ये कोई यौगिक है एन आई सी ओ फोर, या फिर एक यौगिक है, क्या है ये, एन एच थ्री है ना, एन एच थ्री का कोई एक यौगिक सोच रहा मैं, या फिर एक नाम आपने सुना हुआ पहले से ही, K four F E C N six, ये तो आपने जरूर पढ़ा होगा कहीं ना कहीं, K four F E C N six, ये दो यौगिक लिखे। तो इन यौगिकों की खासियत ये होती है कि इसमें कुछ हिस्सा तो ब्रैकेट के बाहर होता है, बड़े ब्रैकेट के बाहर, और कुछ हिस्सा होता है बड़े ब्रैकेट के अंदर। जो हिस्सा बड़े ब्रैकेट के अंदर है यही मेन चीज है। बड़े ब्रैकेट के अंदर जो मुख्य परमाणु होता है उसे कहते हैं केंद्रीय धातु परमाणु, ठीक है, या केंद्रीय धातु आयन भी कह सकते हो यदि इसके ऊपर कोई आवेश है तो फिर तो आयन होगा। और इसके चारों तरफ जुड़े होते हैं ये इस तरह की स्पीसीज, जैसे चार सीओ जुड़े हुए, एक सीओ मैंने यहां लिख दिया, एक सीओ मैंने यहां लिख दिया, एक सीओ यहां लिख दिया, एक सीओ यहां लिख दिया, और ये उपसह संयोजक बंध द्वारा जुड़े होते हैं केंद्रीय परमाणु से। यानी इनमें से हर एक स्पीसीज केंद्रीय परमाणु को एक लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन देगा, ठीक है, एकाकी इलेक्ट्रॉन युग्म देगा। ये ब्रैकेट के अंदर वाला हिस्सा लिखा, इसमें बाहर वाला लिखा नहीं मैंने। तो ये जो केंद्रीय किसी जटिल यौगिक में, जैसे यहाँ एफ ई है, ये संरचना शायद आपने पढ़ी भी होगी, एक सी एन, दूसरा सी एन, कितने सी एन है ये, छह, तीसरा सी एन, चौथा सी एन, पांचवा सी एन और छठा सी एन, और ये सारे उपसह संयोजक बंध द्वारा केंद्रीय धातु परमाणु से इस प्रकार जुड़े हुए हैं, इस तरीके से। ये है बड़ा ब्रैकेट। तो किसी जटिल यौगिक में केंद्रीय धातु परमाणु के चारों तरफ जो स्पीसीज जुड़ी होती हैं उपसह संयोजक बंध द्वारा केंद्रीय धातु परमाणु से, उन सभी स्पीसीज को हम कहते हैं लिगेंड। क्या कहते हैं? लिगेंड। तो इसमें चार लिगेंड हैं सीओ, और इसमें चार लिगेंड हैं, चार नहीं छह लिगेंड हैं सीएन। तो ये है लिगेंड्स। तो लिगेंड्स के बारे में मैं ज्यादा आपको ट्वेल्थ क्लास में पढ़ाऊंगा, अभी पता चल गया ना आपको लिगेंड्स, पता चल गया। लिगेंड्स का मतलब जो आपके जटिल यौगिक होते हैं, संकर यौगिक होते हैं, जैसे K four F E C N six board पे लिखा हुआ या एन आई सी ओ फोर लिखा, उन उपसह संयोजक यौगिकों या जटिल यौगिकों में केंद्रीय धातु परमाणु को चारों तरफ से जो स्पीसीज घेर के रखती हैं, स्पीसीज का मतलब परमाणु या परमाणु का समूह, दो दो परमाणु है ना ये देखो, उन स्पीसीज को हम कहते हैं लिगेंड। क्या कहते हैं? लिगेंड। तो यदि कोई लिगेंड आपके पास ऐसा है जिसके ऊपर कोई आवेश नहीं होता है, जैसे यहाँ CN लिखा था, CN के ऊपर तो एक इकाई ऋणावेश होता है, पर जो यहाँ CO लिखा हुआ, CO एक ऐसा लिगेंड है कि इसके ऊपर कोई आवेश नहीं होता, ये एक उदासीन लिगेंड है। NH3 भी एक ऐसा लिगेंड है, इसके ऊपर कोई आवेश नहीं होता। तो यदि किसी लिगेंड के ऊपर कोई आवेश नहीं है तो उसे हम कहते हैं उदासीन लिगेंड। उदासीन लिगेंड की ऑक्सीकरण संख्या हमेशा क्या होती है? जीरो होती है। याद रखोगे, उदासीन लिगेंड की ऑक्सीकरण संख्या हमेशा क्या होती है? जीरो। ठीक है। अच्छा, आठवां नियम लिखो अब जरा, आठवां नियम। उदासीन अणु में, समझाऊंगा इसे पहले लिख लो। उदासीन अणु में, उदासीन अणु में उपस्थित, उदासीन अणु में उपस्थित सभी परमाणुओं की, उदासीन अणु में उपस्थित सभी परमाणुओं की ऑक्सीकरण संख्याओं का योग, संख्याओं का योग बराबर जीरो। उदासीन अणु में उपस्थित सभी परमाणुओं की ऑक्सीकरण संख्याओं का योग कितना होता है? जीरो। जैसे मान लो मेरे पास एक उदासीन, एक छोटा सा एग्जांपल ले रहा, चलो HCl, इसके ऊपर तो कोई आवेश नहीं है, HCl के ऊपर कोई आवेश नहीं है, यानी उदासीन अणु है। H की ऑक्सीकरण संख्या कितनी होती है? प्लस वन, और Cl की कितनी होती है? माइनस वन। तो बताइए जरा, प्लस वन और माइनस वन को जोड़ोगे तो टोटल कितना बैठेगा? जीरो ही तो बैठेगा। जैसे चलो थोड़ा सा बड़ा एग्जाम्पल ले लेते हैं, थोड़ा बड़ा एग्जाम्पल ले लेते हैं हम, यही ले लो, वो लिखा हुआ है एन एस थ्री, उदासीन अणु है ना, एन एस थ्री, और लिगेंड जो लिखा था एन एस थ्री उदासीन है। एन की ऑक्सीकरण संख्या यहाँ माइनस थ्री होगी और एच की होगी प्लस वन। तो कितने एच हैं? तीन एच हैं, तो तीनों की मिला के प्लस थ्री, प्लस थ्री को माइनस थ्री में जोड़ोगे तो रिजल्ट क्या आएगा? जीरो। तो इसका मतलब साफ है कि कोई उदासीन अणु होगा ना, तो उदासीन अणु में आपको ध्यान रखना है कि उसमें जितने भी परमाणु होंगे उन सभी परमाणुओं की ऑक्सीकरण संख्याओं का योग कितना होगा? जीरो होगा। जैसे मैंने अभी थोड़ी देर पहले आपको एक एग्जांपल दिया था N A two C O three का, इसमें हमने Na की ऑक्सीकरण संख्या बताई थी प्लस वन होती है और O की होती है माइनस टू, और इसकी माननी थी हमने x, जिसकी निकालनी है उसकी x। मैंने आपको कहा था कि दो तो हैं Na प्लस वन वाले, एक है कार्बन X वाला और तीन है ऑक्सीजन माइनस टू वाले, बराबर जीरो नहीं लिखा था। देखो इसमें जितने भी परमाणु हैं उन सब की ऑक्सीकरण संख्याओं का योग बराबर जीरो क्यों लिखा था? क्योंकि Na2CO3 एक उदासीन अणु है, इसके ऊपर कोई आवेश नहीं है। यदि इसके ऊपर कोई आवेश होता ना, फिर मैं इसे अणु तो कहता ही ना, फिर मैं इसे कहता आयन। क्या कहता? आयन कहता फिर मैं इसे, जैसे Na positive, Cl negative, SO4 double negative, तो फिर आयन ना कहता मैं इसे, अणु तो कहता ही ना मैं। ठीक है, समझ में आई ना बात? तो ध्यान रखना, इसकी भी जरूरत पड़ेगी जब हम क्वेश्चन सॉल्व करेंगे तो ये सारी बातें और भी ज्यादा क्लियर हो जाएंगी आपके। उदासीन अणु में उपस्थित सभी परमाणुओं की ऑक्सीकरण संख्याओं का योग कितना होता है? जीरो होता है। अच्छा, एक नियम और है बहुत इंपॉर्टेंट, इसे भी सीख लो आप जरा। नंबर नौ, आयन जो होते हैं ना, आयन, आयन उन स्पीसीज को कहते हैं जिनके ऊपर या तो धनावेश हो या तो ऋणावेश। आयन की ऑक्सीकरण संख्या यदि आपको निकालनी है तो बहुत आसान है। आयन की ऑक्सीकरण संख्या बराबर होती है आवेश के, कि उस आयन के ऊपर कितना आवेश है। किसी आयन की ऑक्सीकरण संख्या उसके आवेश के बराबर होती है। जैसे इसका एग्जाम्पल देखो, जैसे Na पॉजिटिव है, Na पॉजिटिव, तो Na पॉजिटिव की ऑक्सीकरण संख्या, कोई यदि मेरे से पूछ ले कि Na पॉजिटिव की ऑक्सीकरण संख्या बताओ कितनी होगी, तो मैं कहूंगा कि यार Na पॉजिटिव के ऊपर तो एक इकाई धनावेश है, तो इसकी ऑक्सीकरण संख्या प्लस वन होगी। ठीक है, मान लो किसी ने पूछ लिया कि सी ए डबल पॉजिटिव की ऑक्सीकरण संख्या बताओ कितनी होगी, तो मैं कहूंगा दो इकाई धनावेश है तो इसकी ऑक्सीकरण संख्या प्लस टू होगी। समझ में आ रही बात? और यदि किसी ने पूछ लिया ए एल ट्रिपल पॉजिटिव की बताओ आप, A L triple positive ion है ना, तो इसके ऊपर तीन इकाई धनावेश है तो इसकी ऑक्सीकरण संख्या प्लस तीन होगी। तो किसी आयन की ऑक्सीकरण संख्या उस आयन के ऊपर उपस्थित आवेश के बराबर होती है। ठीक है, जैसे मान लो Cl नेगेटिव की ऑक्सीकरण संख्या पूछ ली तो सब बता देंगे माइनस वन है, क्योंकि Cl के ऊपर एक इकाई ऋणावेश है। जैसे किसी ने पूछ लिया SO4 डबल नेगेटिव की ऑक्सीकरण संख्या बताओ, तो सबको पता दो इकाई ऋणावेश है तो इसकी ऑक्सीकरण संख्या माइनस दो होगी। बताओ ऐसे सवाल कर लोगे क्या? कर लोगे? तो यहां लिख देता हूं मैं एक्सेट्रा। ध्यान रखना है कि किसी आयन की ऑक्सीकरण संख्या उस आयन के ऊपर उपस्थित आवेश के बराबर होती है। अब हमारे देश के प्यारे प्यारे बच्चे जल्दी से पॉज करके लिखेंगे या फिर स्क्रीनशॉट लेंगे।
लिख लिया बेटे? ठीक है। तो बेटे मुझे उम्मीद है कि आपके समझ में आया होगा कि oxikaran sankhya का क्या मतलब है और oxikaran sankhya ज्ञात करने के लिए कौन से नियम हमें प्रयोग करने होते हैं। ठीक है, कुछ बुक्स में इसके अलावा भी बहुत सारे नियम दे रखे, पर आपको इतने नियम सीखोगे तो कोई दिक्कत नहीं होगी, बिल्कुल भी एक परसेंट भी प्रॉब्लम नहीं होने की। ये नौ नियम जो मैंने आपको बताए हैं, बस इन्हें सीख लो आप, कोई भी सवाल बच के जा नहीं सकता आपको। ठीक है, बस मेहनत और ईमानदारी से पढ़ाई करो और अपने हैंड रिटन नोट्स बनाओ। देखो, हमेशा एक बात का ध्यान रखो कि एक दिन की मेहनत से कभी भी सफलता प्राप्त नहीं होती है। हमें लगातार परिश्रम करना चाहिए। यदि आप लगातार मेहनत करोगे, लगातार पढ़ाई करोगे और हर एक सब्जेक्ट को उसका जितना टाइम देना चाहिए उतना टाइम उस सब्जेक्ट को दोगे, थोड़ा थोड़ा पढ़ो पर डेली पढ़ो। ऐसा ना हो कि आप हिंदी और इंग्लिश को टाइम ही ना दे रहे हो बिल्कुल भी। हिंदी और इंग्लिश को भी टाइम देना है आपको, जितना टाइम उन्हें चाहिए उतना देना है टाइम। हर एक सब्जेक्ट को पढ़ो और लगातार मेहनत करो। यदि आप लगातार पढ़ाई करोगे ना तो पक्की बात है एक दिन आपकी ज़िंदगी में इतना उजाला आ जाएगा कि आप अपने आप तो चमकोगे ही, पर अपने परिवार को, अपने रिश्तेदारों को, अपने गांव को, अपने मोहल्ले को, अपने शहर को, अपने देश को, सबको चमका दोगे। इतनी रोशनी होगी आपके अंदर। और यदि आप एक दिन पढ़ाई करोगे या दो तीन दिन पढ़ाई करिए, उसके बाद पढ़ाई कर ही नहीं रहे, तो बेटे कुछ नहीं होने का इस दुनिया में। जैसे सारी दुनिया की भीड़ है ना, तो उस भीड़ में खो जाओगे आप। ठीक है, सफलता प्राप्त करनी है तो लगातार परिश्रम करना है। ठीक है, बस मेहनत और ईमानदारी से पढ़ाई करते रहो। तो thank you very much for watching this video. Okay, bye.